निजीकरण के विरोध में अनिश्चितकालीन हड़ताल पर गए जम्मू कश्मीर के बिजली कर्मचारियों के साथ बातचीत नाकाम होने के बाद प्रशासन ने रविवार शाम बिजली की आपूर्ति के लिए सेना को बुलाया है। सेना ने जम्मू के प्रमुख पावर स्टेशन पर मोर्चा संभालते हुए शहर में बिजली सप्लाई की आपूर्ति को दुरुस्त करने का काम शुरू कर दिया है। आपको बता दें कि जम्मू कश्मीर में बिजली के निजीकरण का विरोध कर रहे प्रदेश के तेईस हजार बिजली कर्मचारी शनिवार से अनिश्चित हड़ताल पर बैठे हैं। इस हड़ताल का व्यापक असर शनिवार से ही जम्मू के अधिकतर हिस्सों पर पड़ा और शहर के करीब 50% इलाकों में बिजली गुल हो गई। इस हड़ताल का सबसे ज्यादा असर जम्मू के ग्रामीण इलाकों पर देखा गया। इसके बाद प्रशासन ने हड़ताली बिजली कर्मचारियों से कई राउंड की बातचीत की और वो बातचीत विफल होने के बाद आखिरकार जम्मू के डिवीजन कमिश्नर ने सेना की मदद मांगी। शहर में बिजली आपूर्ति को सुनिश्चित करने के लिए सेना बुलाई गई। वहीं जम्मू कश्मीर के पूर्व मुख्यमंत्री और नेशनल कॉन्फ्रेंस के नेता उमर अब्दुल्ला ने इस मुद्दे को लेकर राज्य प्रशासन को विफल करार दिया। अब्दुल्ला ने ट्वीट कर कहा कि जम्मू कश्मीर के जम्मू संभाग में बिजली के बुनियादी ढांचे को संचालित करने के लिए सेना को बुलाया गया है। नागरिक प्रशासन के लिए सेना को बुलाने से बड़ी विफलता कुछ नहीं है। इसका मतलब है कि जम्मू कश्मीर सरकार ने शासन के पूरी तरह फेल होने को स्वीकार कर लिया है। एनसीपी के दिग्गज नेता और पूर्व मंत्री प्रफुल्ल पटेल के बेटे प्रजय पटेल की जयपुर में डेस्टिनेशन वेडिंग में बॉलीवुड से लेकर क्रिकेट जगत की तमाम बड़ी हस्तियों ने शिरकत की। शादी की तमाम इनसाइड वीडियोस भी सोशल मीडिया पर सामने आई हैं, जो काफी तेजी के साथ वायरल हो रही हैं। आपको बता दें, इस शादी में सुपरस्टार सलमान खान, अनिल कपूर और शिल्पा शेट्टी भी बेहद शानदार अंदाज में शिरकत करने के लिए पहुंचे और तीनों स्टार्स ने जमकर धमाल मचाया। प्रफुल्ल पटेल के बेटे प्रजय पटेल की शादी में सलमान खान, अनिल कपूर और शिल्पा शेट्टी के डांस करते बेहतरीन वीडियो सोशल मीडिया पर भी वायरल हो गए हैं। तो आप भी देख सकते हैं तस्वीरें किस तरह से बॉलीवुड सेलिब्रिटीज का यहां पर शादी में जलवा देखा गया, जमकर नाचते हुए सलमान खान नजर आए। केंद्र सरकार ने लोगों के आधार कार्ड और वोटर आईडी कार्ड को जोड़ने का प्लान बनाया है, जिस पर असदुद्दीन ओवैसी ने आपत्ति दर्ज कराई है। ओवैसी ने इसे नागरिकों की सुरक्षा और निजता से जोड़ा है। दरअसल हैदराबाद से सांसद असदुद्दीन ओवैसी ने संसद के शीतकालीन सत्र में लोकसभा में नोटिस देकर नए इलेक्शन लॉ बिल 2021 का विरोध किया है। आपको बता दें, ये बिल आज लोकसभा में पेश होना है। साथ ही न्यू इलेक्शन लॉज बिल 2021 के मुताबिक इसमें वोटर आईडी कार्ड को आधार कार्ड से लिंक करने की तैयारी है। कहा जा रहा है कि इससे दो वोटर आईडी कार्ड रखने जैसे फर्जीवाड़े नहीं हो सकेंगे।
लखीमपुर हिंसा मामले में मुख्य आरोपी आशीष मिश्रा की जमानत याचिका पर आज कोर्ट सुनवाई करेगा। आपको बता दें कि बीते शुक्रवार को कोर्ट ने आशीष मिश्रा की दूसरी जमानत याचिका को खारिज कर दिया था, जिसके बाद शनिवार को आशीष मिश्रा की ओर से जिला जज की अदालत में दोबारा जमानत अर्जी दाखिल की गई, जिस पर आज कोर्ट सुनवाई करेगा। दरअसल मामले की जाँच कर रही एसआईटी ने बीते दिनों आशीष मिश्रा समेत मामले में शामिल तेरह आरोपियों पर गैर इरादतन हत्या की धाराओं को हटाकर सोची समझी साजिश के तहत हत्या की धाराओं को कोर्ट के आदेश पर जोड़ा था। जाँच अधिकारी की अर्जी पर सुनवाई करते हुए कोर्ट ने आशीष मिश्रा समेत तेरह आरोपियों की रिमांड नई धाराओं के तहत बनाई थी। मध्य प्रदेश के पंचायत चुनाव को लेकर सियासत थमने का नाम नहीं ले रही है। आरोप प्रत्यारोप के साथ साथ अब मामला मानहानि तक पहुँच गया है। दरअसल कांग्रेस के दिग्गज नेता और राज्यसभा सदस्य विवेक तंखा ने मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान, आवास और पर्यावरण मंत्री भूपेंद्र सिंह और बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष वीडी शर्मा को 10 करोड़ की मानहानि का नोटिस भेजा है। आपको बता दें कि हाल ही में सुप्रीम कोर्ट द्वारा पंचायत चुनाव में ओबीसी आरक्षण पर रोक लगाने के बाद मध्य प्रदेश के बीजेपी नेताओं ने विवेक तनखा को आड़े हाथों लेते हुए कांग्रेस को भी कटघरे में खड़ा करना शुरू कर दिया था। बीजेपी ने आरोप लगाया कि कांग्रेस ओबीसी आरक्षण नहीं चाहती है। यही वजह है कि सुप्रीम कोर्ट में कांग्रेस द्वारा ओबीसी आरक्षण का विरोध किया गया। गोरखपुर के रामपुर कारखाना स्थित ग्राम जुमरी निवासी राजेंद्र दुबे ने मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ को पत्र सौंपकर कोर्ट के आदेश के अनुपालन की मांग की है। वहीं मुख्यमंत्री को सौंपे पत्र में राजेंद्र दुबे ने कहा कि देवरिया जनपद के रामपुर कारखाना थाना क्षेत्र अंतर्गत डुमरी गाँव में लगभग सौ सालों से प्रचलित सार्वजनिक रास्ता है, जिस पर वहीं के विशिष्ट दुबे और अन्य की ओर से पिलर का निर्माण कराकर कब्जा कर लिया गया, जिसके विरोध में उप जिला मजिस्ट्रेट देवरिया के पास शिकायत दर्ज करी गई थी। वहीं इस मामले को सुलझाने के लिए उप जिला मजिस्ट्रेट ने 27 नवंबर को तहसील सदर और थाना रामपुर कारखाना को आदेशित किया गया था कि दोनों लोग समन्वय स्थापित कर अतिक्रमण हुए सार्वजनिक रास्ते को मुक्त कराएँ। वहीं 11 दिसंबर को आदेश के अनुपालन में जब राजस्व और पुलिस विभाग और पुलिस टीम ने मौके पर पहुंचकर कार्रवाई शुरू की, तभी एक उच्च अधिकारी मौके पर पहुँचा और मौखिक आदेश पर कार्रवाई रोक दी गई। वहीं इस संबंध में जब मौके पर अतिक्रमण हटाने गए राजस्व टीम का नेतृत्व कर रहे कानून दुर्गेश श्रीवास्तव से पूछा गया तो उनका अजीबोगरीब बयान सामने आया।